अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू my dear students I hope कि आप सब अच्छे से होंगे। हम लेसन पढ़ रहे थे Julius Caesar इसकी हमें ग्राउंड वर्क करनी है। इससे पहले कि हम टेक्स्ट बुक की ग्राउंड वर्क शुरू करें, हम पहले ये जानने की कोशिश करेंगे कि क्लास क्या होता है, क्योंकि जो हमारी टेक्स्ट का ग्रामर वर्क है वो इसी क्लास पे डिपेंड करता है। तो क्लास सिंपली होता है ग्रुप ऑफ वर्ड्स और इसमें होते हैं सब्जेक्ट और वर्ब और इसकी कंप्लीट मीनिंग होती है। तो यहाँ पर पहले सवाल पैदा होता है फिर एक सेंटेंस और एक क्लास में क्या फ़र्क है, क्योंकि हमने ये भी पढ़ा है कि सेंटेंस में भी ग्रुप ऑफ वर्ड्स होते हैं और उसमें भी कंप्लीट मीनिंग होती है। तो <clears throat> basically जो एक क्लास होता है वो कभी कभी एक ही सेंटेंस होता है और कभी कभी एक सेंटेंस जो होता है वो एक ही क्लास होता है और कभी कभी एक सेंटेंस उसमें एक क्लास, दो क्लास, तीन क्लास या इससे ज़्यादा भी हो सकते हैं। तो ये इसमें फ़र्क है। यहाँ पर एग्जांपल मैं आपको आपके सामने पेश कर रहा हूँ, he plays cricket regularly. तो इसमें अगर हम देखेंगे ही ये सब्जेक्ट है, प्लेज ये वर्ब है और he plays cricket regularly और ये यहाँ पर ग्रुप ऑफ वर्ड्स भी है और ये एक कंप्लीट मीनिंग इसमें हमें मिलती है। तो इसके बाद जो क्लास है इसके दो टाइप्स हैं, एक है इंडिपेंडेंट क्लास, दूसरा है डिपेंडेंट क्लास। तो सबसे पहले अगर हम देखेंगे इंडिपेंडेंट क्लास क्या होता है, a complete meaning by itself. तो इसमें पहले क्या होती है, इसमें कंप्लीट मीनिंग होती है और इसके लिए किसी दूसरे क्लास की ज़रूरत नहीं पड़ती है। It doesn't need any other clause for existence. तो ये एग्जिस्ट करने के लिए इसको किसी दूसरे क्लास की ज़रूरत नहीं पड़ती है। इसमें सारी जो मीनिंग होती है वो इसी में होती है। For example, you may eat, I write, I am going to school. तो ये <clears throat> बहुत सारे हम इसके एग्जाम्पल दे सकते हैं। तो उसके बाद है डिपेंडेंट क्लास। डिपेंडेंट क्लास में भी सब्जेक्ट वर्ब कॉम्बिनेशन होता है, लेकिन इसमें पूरा थॉट हमें नहीं मिलता है क्योंकि ये डिपेंड करता है इंडिपेंडेंट क्लास पे। फॉर एग्जांपल नीचे मैंने एग्जांपल लिखी है, you may eat whatever you like. अगर हम देखेंगे what ever you like यहाँ पर ये डिपेंडेंट क्लास है, तो इसमें यू है जो कि सब्जेक्ट है, इसमें लाइक है जो कि वर्ब है, और आ, लेकिन what ever you like हमें एक कंप्लीट थाट प्रोवाइड नहीं करता है। तो इसके लिए हमने पहले लिखा अब you may ईट जो कि एक इंडिपेंडेंट क्लास है, आप खा सकते हो, इसमें पूरी मीनिंग कंप्लीट मीनिंग है, इसमें सब्जेक्ट है यू, इसमें ईट है वर्ब। तो ये जो what ever you like ये कंप्लीट थाट बनाता है जब हम इसके साथ हमने मिलाया you may eat independent clause, तो ये डिपेंडेंट क्लास है।
इस तरह आप बहुत सारे एग्जाम्पल्स लिख सकते हैं। तो उसके बाद है डिपेंडेंट क्लाज। तो डिपेंडेंट क्लाज के जो टाइप्स हैं वो तीन हैं, एक है नाउन क्लाज, दूसरा है एडजेक्टिव क्लाज, तीसरा है एडवर्ब क्लाज। अगर हम देखेंगे एक नाउन क्लाज क्या होता है, नाउन क्लाज में भी ग्रुप ऑफ वर्ड्स होता है, इसमें भी सब्जेक्ट और वर्ब होता है, लेकिन ये जो सेंटेंस में क्या करता है, एक्ट एज नाउन करता है। ये क्लाज नाउन की तरह बिहेव करता है। अगर हम पहले एग्जांपल देखेंगे I fear that I will fail, तो यहाँ पर अगर हम देखेंगे जो आई है, आई फियर है ये दैट आई विल फेल, ये जो पहला वाला हिस्सा है तो ये बिहेव करता है as object that I will fail, तो ये एज नाउन क्लाज बिहेव करता है। इस तरह that you have come pleases me, that you have come जो है ये यहाँ पर सब्जेक्ट बिहेव करता है, प्लीजेज मी ये डिपेंडेंट क्लाज है, तो that you may you have come ये यहाँ पर एक्ट करता है एज नाउन क्लाज। इस तरह आप बहुत सारे एग्जाम्पल्स लिख सकते हैं। तो उसके बाद है एडजेक्टिव क्लाज। तो एडजेक्टिव क्लाज में भी ग्रुप ऑफ वर्ड्स होते हैं, सब्जेक्ट एंड वर्ब होता है, एक्ट्स एज एडजेक्टिव। तो एडजेक्टिव अगर आप देखेंगे एडजेक्टिव क्या होता है, एडजेक्टिव नाउन को डिस्क्राइब करता है। तो यहाँ पर जब हम एग्जांपल देखेंगे the orange that he bought was delicious, तो यहाँ पर अगर हम देखेंगे that he bought was delicious, ये जो ये वाला हिस्सा है ये ऑरेंज को डिस्क्राइब करता है कि उसने जो ऑरेंज लाया वो मीठा था। The man who lives next to me is kind, तो ये जो ये वाला हिस्सा है who lives next to me is kind, ये मैन को डिस्क्राइब करता है। तो इस तरह ये ए, क्या बनता है, एडजेक्टिव क्लॉज बनता है। तो उसके बाद है एडवर्ब क्लॉज। एडवर्ब क्लॉज में भी group of words, subject and verb, लेकिन ये एक्ट करता है एज एडवर्ब। तो आपको पता होना चाहिए कि एडवर्ब क्या होता है, वो किसी एडजेक्टिव को, किसी वर्ब को या किसी और एडवर्ब को मॉडिफाई करता है। तो यहाँ पर अगर हम एग्जांपल में देखेंगे they rested when the evening came, तो यहाँ पर व्हेन द इवनिंग केम जो है ये रेस्टेड को क्या करता है, डिस्क्राइब करता है। इस तरह I will give you a map so that you can find a way, यहाँ पर so that you can find a way जो है ये गिविंग, जो गिविंग है आई विल गिव, गिविंग को डिस्क्राइब करता है, गिविंग को मॉडिफाई करता है, तो ये बिहेव करता है एज एन एडजेक्टिव क्लॉज। तो आज हम इतना पढ़ेंगे क्ला-, क्लॉज के बारे में। इंशाल्लाह कल हम इसकी जो टेक्स्ट ग्रामर वर्क है वो करने की कोशिश करेंगे। तब तक आप इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।